मोबाइल की एप्लीकेशन के ऊपर App lock kaise lagaye. आप फ्रेंड्स, आपके पास चाहे कोई सा भी मोबाइल हो और आप जो है अपने मोबाइल के ऐप के ऊपर जो है लॉक लगाना चाहते हो, जैसे आप अपना लॉक लगाओगे तभी आपका ओपन हो जाएगा। अगर कोई दूसरा कोशिश करेगा तो उसका यहाँ पे लॉक नहीं लगेगा। क्या आप भी अपने मोबाइल के ऊपर आप जो है लॉक लगाना चाहते हो? आपके पास चाहे redmi का, वीवो का, ओप्पो का, samsung का, रियलमी का, मतलब कोई सा भी मोबाइल हो और आप जो अपने मोबाइल के ऊपर जो है App lock लगा सकते हो। वो भी कैसे लगाना है आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। आप किसी भी मोबाइल के ऊपर App lock सेट कर सकते हो, मतलब ऐप के ऊपर लॉक लगा सकते हो। बिल्कुल आसान सा स्टेप है। तो इस वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। सबसे पहले आप सभी को अपनी मोबाइल की जो सेटिंग्स है इसको ओपन करना है। आपके पास चाहे कोई सा भी मोबाइल हो, आपको अपनी सबसे पहले मोबाइल की जो सेटिंग्स होती है उसको ओपन करना है, ठीक है। आप मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करने के बाद मैं यहाँ पे थोड़ा ब्राइटनेस दे देता हूँ, ठीक है। आप मोबाइल की सेटिंग्स जैसे ओपन करोगे तो यहाँ पे आप सभी को जो है इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे चले जाना होगा। यहाँ से आपको ऊपर सर्च बार देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको सर्च करना है App lock. देखो App lock सर्च करने के बाद ना आपके सामने यहाँ पे App lock के नाम से एक आ जाएगा। यहाँ पे आपको यहाँ पे पूरा सर्च करना है, App lock लिख देना है आपको यहाँ पे ऊपर पूरा। App lock लिखने के बाद यहाँ पे आ जाएगा password, app lock password and security. आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद एंटर योर लॉक स्क्रीन, मतलब यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है कि आपको अपना मोबाइल का लॉक दे देना चाहिए। तो यहाँ पे मैं दे देता अपने मोबाइल का लॉक। तो मोबाइल का लॉक देने के बाद आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको जो है ये App lock जो यहाँ पे इसका ये एक ऑप्शन रहेगा आपके मोबाइल पे। तो ये ऑप्शन फ्रेंड्स आपका ऑफ रहेगा, तो इसको यहाँ से टर्न ऑन कर देना है। अब टर्न ऑन करने के बाद आपको एक पासवर्ड सेट करना है, ठीक है। अपने हिसाब से आप आपको यहाँ पे कितना डिजिट दिखा रहा है उतना डिजिट का आपको पासवर्ड, एक नया पासवर्ड आपको सेट करना है, या फिर आपका जो मोबाइल का लॉक रहेगा वही आपको यहाँ पे दे देना चाहिए। तो यहाँ पे जैसे आप अपने मोबाइल का लॉक दे दोगे तो यहाँ पे देखो आपका ये कुछ इस तरीके से ये ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो ऑन हो जाने के बाद में आप सभी को यहाँ पे क्या करना होगा, अभी हमें ऐप के ऊपर लॉक लगाना है। तो यहाँ से आपको बैक आ जाना चाहिए और यहाँ पे App lock सर्च करना है। तो यहाँ पे आपको मिलेगा App lock प्राइवेसी। अब इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप App lock प्राइवेसी के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मिलेगा App lock. तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करके अपने मोबाइल का लॉक दे देना चाहिए। अब देने के बाद इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे बहुत सारी एप्लीकेशंस देखने को मिलेगी जो आपके मोबाइल में रहेगी। आप जिस भी एप्लीकेशन को लॉक करना चाहते हो तो उसको ऐसे टर्न ऑन कर दो। ऐसे टर्न ऑन करने के बाद आपके जो यहाँ पे मोबाइल के ऊपर जो है ना ऐप के ऊपर लॉक सेट हो जाएगा। आप जैसे ऐसे टर्न ऑन करोगे तो जितनी भी एप्लीकेशन के ऊपर आपको लॉक लगाना है तो ऐसे इसको टर्न ऑन करते जाना है।
यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे यहाँ पे मैं टर्न ऑन कर रहा हूँ वैसे आपको टर्न ऑन करते जाना है। तो टर्न ऑन करने के बाद अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे इस लॉग इट के ऑप्शन पे क्लिक करना, यहाँ से आप देख सकते हो कितने ऐप, ऐप को आपने यहाँ पे लॉक किया है अभी। तो लाइव प्रूफ के साथ देखो यहाँ पे मैंने कितने सारे एप्लीकेशन को अभी यहाँ पे लॉक किया है, ठीक है। ऐसे आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से बैक जाके अब मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखा देता हूँ। मैंने इंस्टाग्राम को लॉक किया है तो इंस्टाग्राम को मैं ओपन कर देता हूँ। तो देखो इंस्टाग्राम को मैं जैसे ओपन करूँगा तो यहाँ पे देखो मुझे एंटर द लॉक कुछ इस तरीके से आ चुका है। तो जब तक मैं मेरा यहाँ पे पासवर्ड नहीं डालूंगा तो यहाँ पे मेरा लॉक ओपन नहीं हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आप जो अपने इंस्टाग्राम के ऊपर भी लॉक लगा सकते हो इस तरीके से। अगर आपको वीडियो पसंद आती तो जो है वीडियो को लाइक कर देना। लेकिन मैं आपको बताता हूँ ये सिर्फ और सिर्फ redmi यूज़र्स और जो यहाँ पे पोको के और रियलमी के यूज़र्स है उनको ये देखने को मिलता है, लेकिन काफ़ी सारे मोबाइल में ये ऑप्शन नहीं होता है। तो उसके लिए भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है हाइड यू, ठीक है। आपको यहाँ पे हाइड यू सर्च करना है। अब हाइड यू सर्च करने के बाद आपके सामने इस तरीके से हाइड यू कैलकुलेटर का एक एप्लीकेशन आ जाएगा। तो इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो इस एप्लीकेशन को हम जो यहाँ से डाउनलोड कर लेते हैं। एप्लीकेशन का इंटरफेस देख सकते हो इस तरीके से रहेगा। तो इस एप्लीकेशन को आपको ये एप्लीकेशन प्ले स्टोर में मिल जाएगी। तो ये हमारा सेकंड प्रोसेस है। सेकंड प्रोसेस उन लोगों के लिए जिसके यहाँ पे सेटिंग्स में App lock का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है, तो उनको ये फॉलो करना है। उनको जाना है प्ले स्टोर में और App lock एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, हाइड यू कैलकुलेटर लॉक। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, ओपन करना है, यहाँ से इसके टर्म्स कंडीशन को एक्सेप्ट करना है, यहाँ से आपको ग्रैंड के ऑप्शन पर क्लिक करके इसका परमिशन अलाउ करना है। आप पूछिएगा क्रिएट your पिन, अब यहाँ पे आपको एक पिन जनरेट करना है चार डिजिट का। आपको यहाँ पे देखो enter a four digit password and press the button, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे आपको जो है ना सिंपल सा कोई भी पिन को सेट करना है। यहाँ पे देखो मैं एग्जांपल के लिए यहाँ पे मैं एक पिन को सेट कर देता हूँ वन टू, यहाँ पे देखो आपके सामने यहाँ पे मैं एक छोटा सा पिन यहाँ पे सेट कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ज़ीरो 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 ज़ीरो, यहाँ पे मैं एक, आप जो यहाँ पे कोई सा भी पिन को सेट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे मैं अपने हिसाब से एक एग्जांपल के लिए आपको जस्ट डेमो दिखाने के लिए यहाँ पे एक, एक सेट किया हूँ आपके सामने, ठीक है। सेट करने के बाद इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। ये जो ऑप्शन देखने को मिलता है इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपको फिर से आपका जो आपने यहाँ पे पिन एंटर किया था ऊपर, वही आपको सेम पिन आपको री से एंटर करना है। तो एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ठीक है। सो आपको यहाँ पे सेट करने के बाद आप जो चाहिए वो पिन सेट कर सकते हो अपने हिसाब से। तो दो, दो बार आपको यहाँ पे सेट करना है और इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो अब ये सेट हो जाएगा। अब ये सेट हो जाने के बाद आपको यहाँ पे एक स्किप का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको क्लिक करके ऊपर के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको इसको स्किप कर देना है। कुछ ऐड आएगा तो यहाँ पे इसको ऑफ कर देना, ठीक है। तो देखो कुछ इस तरीके से यहाँ पे देखो यहाँ से जो है ना आप जो है अगर एप्लीकेशन को हाइड करना चाहते हो तो एप्लीकेशन को हाइड यहाँ से कर पाओगे। तो हमें क्या करना है, बेसिकली हमें यहाँ पे ऐप के ऊपर लॉक लगाना है, तो आपको मिलेगा App lock, तो इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स कोई भी एड्स देखने को मिलते हैं तो उसको यहाँ से स्किप कर देना। आपको स्किप का भी ऑप्शन आएगा टेन सेकेंड के बाद या फिर फाइव सेकेंड के अंदर अंदर आपको स्किप का भी ऑप्शन आएगा यहाँ पे, तो यहाँ से क्लिक करके आपको जो है स्किप करना है। अब देखो फ्रेंड्स, जितने भी एप्लीकेशन को आप प्रोटेक्ट मतलब App lock लगाना चाहते हो उसको इस तरीके से सेलेक्ट करना है। देखो इस तरीके से, तो यहाँ पे देखो मैंने सेलेक्ट कर रखा है इन एप्लीकेशंस को, ऑलरेडी देख सकते हो मैंने इन एप्लीकेशन को यहाँ से सेलेक्ट कर रखा है। अब यहाँ पे आपको प्रोटेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आप प्रोटेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको एक छोटा सा एक पैटर्न लॉक ड्रॉ करना है, जो भी आप एग्जाम्पल के थ्रू लॉक कर सकते हो। तो देखो यहाँ भी आपका यहाँ पे परमिशंस और यहाँ पे कुछ एग्री टर्म्स कंडीशन आपको यहाँ पे इसकी परमिशन दे देनी चाहिए। आप जैसे दे दोगे तो देखो यहाँ पे मैं ओपन करता हूँ मेरी एप्लीकेशन को इंस्टाग्राम की, तो मुझे यहाँ पे मांग रहा है मेरा यहाँ पे App lock. जब तक मैं मेरा App lock नहीं दूंगा तो तब तक मेरा ये ओपन नहीं होगा। तो कुछ इस तरीके से आप जो है ना App lock को सेट कर पाओगे, आप जो ऐप के ऊपर लॉक लगा पाओगे, App lock सेट कर पाओगे। वीडियो हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को लाइक कर देना, और मैंने दो भी स्टेप बताई है, दोनों स्टेप भी वर्किंग है।